यार ऐसे सरफिरे इंसान के साथ क्या ही उलझोगे जिसको इस बात से प्रॉब्लम हो रही है कि मेरा जूता खराब कर दिया तो अब मैं तेरी जान ले लूंगा। ये मैं ब्रॉन्सन रीड की बात कर रहा हूँ क्योंकि अपने ट्विटर अकाउंट पर उन्होंने फोटो पोस्ट की है जहां पे कैप्शन में उन्होंने लिखा है कि Seth Rollins you scuffed my shoe now he is, ऐसे करके वो बता रहे हैं कि भैया वो खेल खलास कर देंगे सेथ रॉलिंस का। यार पागलपन हो तो ऐसा मारने का कि सिर्फ जूता भी अगर मेरा गड़बड़ कर दिया ना किसी ने तो उसको ठोक डालूंगा मैं। क्राउन जूल के लिए वैसे मैच ऑफिशियल हो गया, इनका एक्सपेक्टेशन फैंस की इस मैच से पता ही आपको ज़्यादा है कंसिडरिंग जिस तरीके से उन्होंने इसको बिल्ड किया है। और वेलकम है आपका वॉइस ऑफ रेसलिंग के एक और नए एपिसोड में। और भाई डब्ल्यू डब्ल्यू ने पिछले कुछ बारह तेरह घंटे में पूरे छाप दिया है अपने सोशल मीडिया पे अगले साल की रेसलमेनिया के बारे में। टिकट्स के लिए था और हमें टिकट से क्या लेना देना भाई, हमें तो ग्राफिक्स से लेना देना है। जहाँ पे आप देख सकते हो ये सुपरस्टार्स ऐसे खड़े, मतलब हमेशा बड़े कूल लगते हैं ये रेसलमेनिया के जो प्रमोशनल ग्राफिक होते हैं। और अब लोग यहाँ पे बोल रहे हैं भाई ये क्यों नहीं है वो क्यों नहीं है। अरे भाई इस इस इन बातों से थोड़ा सा ऊपर उठ जाओ, ये सोचो कि रॉक ही नहीं है इस पूरे पोस्टर में, ठीक है। और वो इसलिए क्योंकि डब्ल्यू डब्ल्यू शायद अभी गिव अवे नहीं करना चाहते कि रॉक रेसलमेनिया का पार्ट होंगे या फिर नहीं, क्योंकि वो जब भी उनका मैच अनाउंस होगा तो एक सरप्राइजिंग एलिमेंट की तरह लेके आएगा। तो फिर भाई अब रॉक का नाम नहीं है तो किसी के लिए क्या ही बोलना। बाकी John Cena देख रहे हैं, वो देख के मैं खुश हो गया। और इसमें एक इंटरेस्टिंग चीज़ ये हुई है कि स्टेफनी मैकमैहन ने भी इसको अपने Instagram अकाउंट पे शेयर किया है, जिसका मतलब कि अब वो कहीं ना कहीं जुड़ चुकी हैं दोबारा से डब्ल्यू डब्ल्यू के साथ, क्योंकि सोशल मीडिया पर ऑलमोस्ट हर एक सुपरस्टार ने इसको शेयर किया, Roman Reigns ने भी किया तो स्टेफनी मैकमैहन ने भी किया, तो शायद हो सकता है इसका कुछ और आगे जाके मतलब भी निकले या फिर उनका कोई ऑलरेडी रोल हो चुका है बैक स्टेज। लेकिन इस पूरे जो टिकट इन्होंने सेल करने के लिए जो जो भी ग्राफिक किया है, जो प्रमोशन किया, इसमें हैवीली John Cena के बारे में बात की जा रही है। एक तो इवन पूरी डेडिकेटेड वीडियो ही है John Cena की, जहां पे वो कहते हैं लास्ट टाइम is now, ये मेरा आखिरी मौका है रेसलमेनिया में, तो मेरे को आखिरी बार देखने का मौका है रेसलमेनिया में। तो ऐसे करके इन्होंने बहुत हाई पर एडवर्टाइज किया है। अब तो मैं मान रहा हूँ भाई कुछ तगड़ा ही तुमको John Cena के साथ करना पड़ेगा, क्योंकि अगर ये लास्ट रेसलमेनिया है John Cena जिसने इतने साल डब्ल्यू डब्ल्यू कंपनी को दे दिए, तो उसके साथ तो कुछ बढ़िया धमाकेदार, बढ़िया भी नहीं धमाकेदार ही होना चाहिए। भाई यार आज डायनामाइट में कुछ अलग ही लेवल का कलेश हो गया। दोनों चीजें बताऊंगा, लेकिन पहले क्रिस जेरिको के बारे में बताता हूँ। मार्क ब्रिस्को के साथ उनका एक बढ़िया सा लैडर वाला मैच था, एक्सट्रीम स्पोर्ट्स वही सब थे, और इसमें वो आरओएच की वर्ल्ड चैंपियनशिप जीत चुके हैं। और ये लोगों को डिसीजन बिल्कुल भी पसंद नहीं आया, क्योंकि क्रिस जेरिको के लिए अब आप कह सकते हो इंटरनेट पर जो हेट का माहौल है वो काफी ज्यादा फैला हुआ है। और एंडिंग भी कुछ ऐसी होती है क्योंकि यहाँ पे आ जाते हैं यार बिग कैस, इनका नाम ही भूल गया क्या था मैं एडब्ल्यू के अंदर जो भी नाम था बताओ यार, एडब्ल्यू इतना कम देख रहा हूँ कि नाम ही नहीं पता, नहीं देखना तो पड़ेगा। अच्छा बिग बिल हो गया है नाम, ये नाम या, या, याद करने से भी याद नहीं आ रहा मुझे तो, तो उन्होंने क्या किया था, कंधे पर उठा के क्रिस जेरिको को ऊपर चढ़ा दिया और इस तरीके से उन्होंने वो जो टाइटल है वो ले लिया। और फिर इसके बाद लोग जो है टर्न हो गए बुरी तरीके, टर्न क्या हो गए हैं और ऑलरेडी जो नेगेटिव माहौल है जेरिको के लिए वो और ज़्यादा नेगेटिव हो गया। लेकिन अभी आपको पता है डायनामाइट में इस समय जो सबसे बेस्ट स्टोरी चल रही है वो है जॉन मॉक्सली की, कैसे वो एईडब्ल्यू के अगेंस्ट ही जा रहे हैं। तो आज पूरे शो पर वाइब इन्होंने ऐसे क्रिएट कर दी कि जो एईडब्ल्यू के सुपरस्टार्स हैं वो बैक स्टेज खड़े हुए हैं कि जैसे बैक स्टेज क्या पार्किंग लॉट में जहाँ मतलब बिल्डिंग में जहाँ पे एंटर करते हैं वहीं पे कि जैसे ही जॉन मॉक्सली के लौंडे लपाटे आएंगे उसके बाद हम इनको वहीं पे बजा देंगे, क्योंकि शो की स्टार्टिंग में ही बोल दिया था जॉन मॉक्सली ने आज वो कुछ करने वाले हैं। अब वो तो आए तो इस तरीके से आए, पहले तो हर बार खड़े हुए ही हमको उस सीन में दिख रहा था, सिर्फ वहाँ पे मरीना शफीर आती हैं और एक्चुअल में जॉन मॉक्सली क्लॉडियो के साथ यूटा के साथ रिंग में थे और वहां पे आके उन्होंने चक टेलर जो कि वैसे भी रिंग में कम्पीट नहीं कर सकते, उनकी एंकल को नहीं बल्कि उनके सर को टारगेट किया और क्लाउडियो ने आके फिर जो है बजा दिया और उसके बाद फिर जॉन मॉक्सली का जो गैंग है वो वहां से भाग गया है। तो अभी स्टोरी लाइन प्रोग्रेशन में ऐसा देख के लग रहा है कि उतनी फास्ट पेस पर भी नहीं चल रही, लेकिन वो होता है ना जब किसी चीज़ का बिल्ड बहुत लंबा हो जाता है तो जब उसका एंड गेम या क्लाइमैक्स की बारी आती है या जो भी मैं कहना चाह रहा हूँ समझ रहे हो आप, वो बहुत तगड़ा होता है और फिर एंड में लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि शेन मैकमैहन आ रहे हैं, तो बस अभी चला रहे हैं कहानी को, जो मुझे लग रहा है सही डायरेक्शन में ही चल रही है। लोगों ने बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट करना इसमें शुरू कर दिया है। अगर आप ग्रेसन वॉलर और ऑस्टिन थ्योरी के ब्रेकअप के बारे में सोच रहे हो कि वो कब होगा, ऑस्टिन थ्योरी कब अलग जाएंगे, कब उनको एक मेजर सिंगल सुपरस्टार की तरह डब्ल्यू डब्ल्यू बुक करने वाली है, तो इसके बारे में रेसल वोट्स ने ये बोला है कि अभी डब्ल्यू डब्ल्यू का कोई प्लान नहीं है करने का, भले ही उन्होंने इसको टीज कर दिया लेकिन करंटली ऐसा कुछ प्लान है नहीं। जब डब्ल्यू डब्ल्यू को लगेगा कि हाँ भाई ये है वो मूवमेंट जब हम इस चीज को कर सकते हैं, उनको लगेगा भाई ये एक परफेक्ट तरीका है ऑस्टिन थ्योरी को अलग करने का, आगे एक पुश देने का, एक ग्रेसन वॉलर के लिए भी कुछ कुछ अलग प्लान है जो कि वो सोच रहे हैं इस ब्रेकअप से आगे निकालते हुए, तब जाके डब्ल्यू डब्ल्यू इस चीज को करने वाली है। क्योंकि हमें से बहुत सारे लोगों को लगा था बस हम तो एज पर खड़े हैं, अब एकदम से कुछ होगा ऐसा कि ऑस्टिन थ्योरी अलग ग्रेसन वॉलर अलग, भले ही डब्ल्यू डब्ल्यू ने इसको एक लाख बार टीज कर दिया लेकिन प्लान ऐसा कुछ है नहीं। ट्रिपल एच के केस में यार मतलब ठीक है, लॉन्ग टर्म स्टोरी टेलिंग कई बार ज्यादा ही लॉन्ग नहीं हो जाती है यार। कोई सा तो एक अवार्ड निकाला तुम कोडी रोड्स के लिए भी, सबसे ज्यादा सिक फोटोज ड्रॉप करने का तो कोडी रोड्स का ही मुझे लग रहा है ठेका हो चुका है, चाहे पोस्टर की बात करो, चाहे एंगल की बात करो या किसी एक रेगुलर फोटो की बात करो। ये एलिजेंट स्टेडियम से उनकी फोटो आई है, रेसलमेनिया का भी बताया ना मैंने, सब जो प्रमोशन वगैरह कर रहे हैं तो उसमें देखो भाई क्या बेल्ट रखी हुई है मस्त, और एलिजेंट स्टेडियम को देख रहे हैं कि हाँ भैया ये वो जगह है जहाँ पे मैं अपना टाइटल डिफेंड करूंगा। बंदे को तुम भले ही रिंग में बोल सकते हो कि यार ऐसा नहीं दिख रहा वैसा नहीं दिख रहा, लेकिन जब एक क्लासी फोटो की बात आती है आय हाय, फिर तो कहने कुछ अलग ही है कोडी रोड्स के। John Cena के फैंस शायद आपके लिए खुशी, शायद आपके लिए जो उत्सव का माहौल है वो जरूरत से जरूरत से तो नहीं, थोड़ा टाइम से पहले आ सकता है। तो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि 2025 वो जगह होगी जहां से John Cena अपना फेयरवेल टूर स्टार्ट करेंगे और उसके बाद पूरे एक साल वो हमको अपने लास्ट रन देने वाले हैं एंड then retire हो जाएंगे। लेकिन शायद वो 2025 से नहीं बल्कि 2024 में ही शुरू हो सकता है। सैटरडे नाइट्स मेन इवेंट, जिसके बारे में पहले मैंने आपको बताया था ये लाइव इवेंट की तरह है, फिर पता चला ये एक प्रीमियम लाइव इवेंट ही बन चुका है। अब डब्ल्यू डब्ल्यू के कुछ ऐसे इंटरनल प्लान्स सामने आ रहे हैं जो कि ऑलरेडी मतलब ऑब्वियसली रूमर्स ही हैं कि शायद डब्ल्यू डब्ल्यू उनको सैटरडे नाइट्स मेन इवेंट में फीचर कर सकती है जो कि दिसंबर महीने में होने वाला है, और वहां से फिर John Cena का जो फेयरवेल टूर है वो शुरू होगा और उसके बाद obviously Netflix and then Royal Rumble, उसके बाद तो फिर जो पूरी कहानी है वो एक साल के लिए होने ही वाली है। तो ये अच्छा हो जाएगा वैसे कि अगर सैटरडे नाइट्स मेन इवेंट में उनको फीचर करते हैं। बट एक दिमाग मेरा ये भी कह रहा है कि नेटफ्लिक्स में बैंगर के साथ अगर वो आए तो वो ज़्यादा सही नहीं रहेगा। लेकिन फिर John Cena तो ऑलरेडी उसको अनाउंस भी कर चुके हैं, तो वो सरप्राइज तो होगा नहीं वैसे भी, तो शायद फिर भाई जित आ जाए John Cena तो क्या ही बुरा। भाई कल वाली वीडियो में बहुत ही खतरनाक मुझे कॉमेंट लगा, तो इसको फीचर किए बिना तो मैं ये वाली वीडियो बना नहीं सकता था। यहाँ पे नाम अभी है इनका, इन्होंने लिखा है कि अगर John Cena का फेयरवेल टूर कुछ ऐसे स्टार्ट होता है कि Brock Lesnar रिटर्न करे और कन्फ्रंट करे, जैसे Brock Lesnar ने उनको कन्फ्रंट किया था 2012 में जब Brock Lesnar का रिटर्न हुआ था। भाई मतलब इस John Cena के फेयरवेल टूर में एक जो मैच है, जो कि मुझे पता है बहुत से लोग अग्री नहीं करेंगे कि यार ये हमें देखना है, क्योंकि उनको कूल बनना होता है कि भाई हम तो नए नए सुपरस्टार्स के साथ देखेंगे, हम तो कार्मेलो या कार्मेलो हेस और John Cena के मैच के आगे कैसे लोग रख दे रहे हैं, इस मैच को बड़ा कैसे रख दे रहे हैं ये Brock Lesnar versus John Cena के मैच से, मुझे तो ये नहीं समझ में आ रहा क्या ये सिर्फ ऐसा कूल भी बनना होता है क्या रेसलिंग में कि यार हमें तो ये सब पता है तो हम कूल हो जाएंगे, पता नहीं यार कुछ लोग कैसे सोचते हैं। लेकिन Brock Lesnar और John Cena का मैच भाई अगर इस तरीके, अगर सोचो पहला ही John Cena का फेयरवेल टूर जो शुरू हुआ, पहली ही फ्यूड उनकी Brock Lesnar के साथ हो रही है, तो कितना, मैं तो भाई बहुत एक्साइटेड रहूंगा इस चीज़ के लिए। मेरे को तो वो सारी मेमोरीज आ जाएंगी जो John Cena ने समर स्लैम में John Cena और Brock Lesnar का मैच होता है जब Brock Lesnar ने टाइटल जीता, भाई क्या क्या इनकी मेमोरीज हैं, सुन के ही मजा आ गया यार। हो गया तो फिर कैसा मजा आएगा। और सोचो Brock Lesnar भी तो वापस आ रहे हैं इसमें। मंडे नाइट रॉ में हमने Jacob Fatu and Bron Breakker का कन्फ्रंटेशन देखा था और डब्ल्यू डब्ल्यू ने एग्जैक्टली उसको स्पॉट पे ही ऐसे डाला था कि लोग इसके बारे में केयर करें। लेकिन अब इंटरनली जो बातें आ रही हैं डब्ल्यू डब्ल्यू की तरफ से वो ये हैं कि जितना डब्ल्यू डब्ल्यू ने एंटिसिपेट किया था कि लोग रिएक्ट करने वाले हैं इस ब्रॉन ब्रेकर और जेकब फाटू के मूवमेंट के ऊपर, इससे ज्यादा लोगों ने इसको पसंद किया है। और अब down the line definitely Jacob Fatu and Bron Breakker का मैच तो होने ही वाला है। मैं तो कह रहा हूँ भाई एक इतना धांसू मैं ओबा फेमी भी जो है ना एनएक्सटी के, सोचो Oba Femi, Bron Breakker, Jacob Fatu और एक और कोई तगड़ा सा नाम जो इस तरीके का है, सोचो इन सबको ठूस दे एक मैच में तो क्या मतलब रिंग रिंग दो चार ना बनवानी पड़ जाए ऐसे लोगों के लिए, क्योंकि ये इतना क्रेजी मूव करते हैं रिंग के आसपास। तो यार ये तो सच में एक तगड़ी फ्यूड है। अगर इस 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 फ्यूड की बात करें ब्रॉन ब्रेकर और जेकब फाटू की, जब भी ये होगी मजा तो इसको देखने में डेफिनेटली आएगा, क्योंकि दोनों के पास स्पीड है, ताकत है, स्ट्रेंथ है, काफ़ी तेजी से मूव कर सब कुछ है भाई। तो ये तो ऐसा होगा कि भाई आज मैच लगा दो और उसके बाद बस, उसके बाद दूसरा कोई मैच मत करना, क्योंकि शायद दूसरे मैच के लिए वहां पे चीज़ें हालात वैसे रहे ही ना। अब मैं जो आपको बात बता रहा हूँ, हो सकता है बहुतों को अनफॉर्चुनेट लगे या लोगों को लग सकता है कि यार ये तो क्राई बेबीज की तरह एक्ट किया जा रहा है, लेकिन बॉबी लैशली ने कुछ ऐसी बात बोली है जो थोड़ा सा दिल में लगेगी भी। वो कहते हैं कि यार हमारे साथ गलत हुआ, ये कुछ कुछ ऐसा है कि जैसे कि हमारे मुंह पर थूक दिया गया, ये वो डब्ल्यू डब्ल्यू के लिए बोलते हैं। और ऐसा उन्होंने इसलिए बोला कि कहते हैं यार पैंडमिक के टाइम पे जब बहुत सारे लोग अपने घर पे थे, अपने मज़े कर रहे थे, हमने डब्ल्यू डब्ल्यू के लिए पूरा डिलीवर किया, लेकिन जैसे ही पैंडमिक खत्म हुआ उसके बाद सारे लोग कह रहे हैं हमारा स्पॉट कहाँ है, हमारा स्पॉट कहाँ है। तो उस टाइम पे मुझे ऐसा लगा कि भाई जब हमारा स्पॉट फिर होना चाहिए था तो वो हमको दिया नहीं गया, वो डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर इन्हीं चेंजेस की भी बात करते हैं, जैसे ट्रिपल एच आए थे, वो तो उन्होंने इनडायरेक्टली बोला भी था कि विंस मैकमैहन ने मेरे वो चीज़ देखी थी जो कि ट्रिपल एच ने नहीं देखी, और फिर लोग मजाक उड़ा रहे थे बॉबी लैशली का कि अच्छा लाना के साथ सेगमेंट मिल गया इसलिए कह रहे हो क्या ऐसा। लेकिन जो भी है, बट बॉबी लैशली कहते हैं कि यार जो होना चाहिए था उस तरीके से नहीं किया गया, और ये बिल्कुल ऐसा ही लगा पैंडेमिक के बाद कि जैसे कि हमारे मुंह पर थूक दिया गया हो। देखो यार मैं ये तो नहीं बोलूँगा कि बॉबी लैशली कुछ गलत बोल रहे हैं, क्योंकि पता नहीं मेरे को तो लगता है कि बॉबी लैशली के साथ कुछ और तगड़ा और धांसू होना चाहिए था, बट अगेन फिर वही बात है कि वो डब्ल्यू डब्ल्यू से जा भी चुके हैं तो अब क्या ही बात करना इन सारी चीज़ों के बारे में। एंड ऑब्वियसली जो वो इंटरव्यू के अंदर आ, बोलते हैं तो वो इंटरव्यूअर भी होता है ना कि वो चीज़ें निकालने की कोशिश करे, बट अच्छा नहीं लगा यार सुन के ऐसा। कुछ टाइम पहले मेयर के लंदन मेयर के लंदन लंदन के मेयर सादिक खान के बारे में मैंने आपको बताया था कि डब्ल्यू डब्ल्यू और ये ट्रिपल एच निक खान वहाँ पे गए थे रेसलमेनिया करवाने के लिए प्लान कर रहे हैं, बहुत कुछ हमने सुना था। अब उसके बाद अब टोनी खान भी वहाँ पे जाके पहुँच चुके हैं और वो भी बेल्ट के साथ खड़े थे सादिक खान के। अब आपको पता ही है क्या हुआ होगा इसके बाद, लोगों ने बोलना शुरू कर दिया है टोनी खान तेरे को हर वही चीज़ करनी होती है क्या जो डब्ल्यू डब्ल्यू करेगा, कभी खुद का भी कुछ लेके आना, ऐसा ऐसा नहीं होता भाई। हर किसी कंपनी को वहाँ मतलब वहाँ की गवर्नमेंट का भी काफ़ी सपोर्ट होना चाहिए किसी एक इवेंट को करने के लिए। तो ये टोनी खान इसीलिए गए थे, बट लोग इसे अलग कॉन्टेक्स्ट में ले गए थोड़ा, या तो लोगों को बस मजे ही लेने इंटरनेट पर, फिर मैं ऐसे कह सकता हूँ। हेड ऑफ द टेबल सुना हमने, उसके बाद हमने क्या सुना, हमने ट्राइबल चीफ सुना, उसके बाद हमने ओरिजिनल ट्राइबल चीफ ओटीसी सुना। अब आपको YTC भी सुनने की आदत डाल लेनी चाहिए क्योंकि ये है Roman Reigns की नई मर्चेंडाइज। ये टिकटॉक की इस वीडियो में आप Roman Reigns को देख सकते हो, उन्होंने YTC के लोगों के साथ या फिर YTC के प्रिंट के साथ या YTC के ग्राफिक के साथ ये वीडियो शेयर की है। तो मतलब अभी तो बहुत सारे लोग कह रहे थे ओटीसी क्या है, लेकिन YTC थोड़ा अजीब सा लग रहा है सुनने में, लेकिन वही है भाई, अब Roman Reigns का है तो फिर वो तो बंदे का ऑरा है, तो वो तो कुछ भी लेके आए वो अच्छा ही लगेगा। तो एक डब्ल्यू डब्ल्यू के पास नई मर्चेंडाइज का आइडिया है। ओटीसी का मतलब ओरिजिनल या फिर only tribal chief, and I think YTC का मतलब योर ट्राइबल चीफ। इंटरनेट के कलेशों के बारे में तो आपको सब कुछ पता ही है। एक ऐसा कलेश जो कि डब्ल्यू डब्ल्यू प्लान कर रही है और ये जब होगा तो सच में मतलब डब्ल्यू डब्ल्यू के कुछ फैंस तो पागल हो जाएंगे, ऐसे कि अपना दिमाग बाहर निकाल ले। वो प्लान कुछ ये है रेसल वोट्स के अकॉर्डिंग कि डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर जो क्रिएटिव लोग हैं उनके डिजायर है Rhea Ripley versus Dominik Mysterio का मैच करने के लिए। अब एक इंटरजेंडर मैच है तो आपको पता है आज के हमारे इस कल्चर में ऐसा होता है कि अरे ये लड़की के ऊपर कैसे हाथ उठा देगा, वो रियल लाइफ के सिनेरियो को डब्ल्यू डब्ल्यू के सिनेरियो के साथ जोड़ने की कोशिश कर लेते हैं। जैसे कार्लिटो के केस में हमने देखा उन्होंने चाइनीज बोल दिया, तो जो कि मैं मानता हूँ कुछ लोग होते हैं सेंसिटिव, लेकिन डब्ल्यू डब्ल्यू के केस में भाई क्या, ये तो मैच ऐसा है जो कि अगर होगा तो हमको एंटरटेन करेगा। अब इसमें लोग ऐसा, लोग पता क्या देखना चाह रहे हैं अगर मैच होगा कि रिया रिप्ली ही डोमिनिक को मारे, डोमिनिक ना हाथ उठा दे रिया रिप्ली के ऊपर, तब तो सही है। अबे भाई जब रिया रिप्ली को कोई फर्क नहीं पड़ रहा तो तुम्हें क्या फर्क पड़ रहा है। लेकिन ये डब्ल्यू डब्ल्यू करेगी और मुझे पता है ऐसी कॉन्ट्रोवर्शियल चीज तो डब्ल्यू डब्ल्यू बिल्कुल भी नहीं छोड़ती, क्योंकि आई बॉल्स तो डेफिनेटली इसके ऊपर आने वाली हैं। और मैंने देखा था भाई Instagram की जो टॉप टेन रील्स हैं 2024 की, तीनों में रिया रिप्ली हैं और Roman Reigns तीनों में से कहीं नहीं है। तो सोचो वो एक अलग टाइप का ऑडियंस बेस भी टारगेट हो जाता है, फिर वो अलग टाइप के ऑडियंस बेस को टारगेट करने के लिए इस टाइप की चीज़ें भी करनी पड़ती हैं। एट the end W W को बिजनेस से ही फर्क पड़ता है। तो बस वेट करो अब इंटरनेट के मेल्टडाउन का, जब डोमिनिक मिस्टीरियो और रिया रिप्ली का सिंगल्स मैच हो रहा है, होगा तो जरूरी है। अगर आप अपनी सीट्स होल्ड करके बैठे हो बहुत ज़्यादा कि यार गोल्डबर्ग आएगा या नहीं आएगा, तो उसके बारे में आपको एक कंफर्मेशन क्लैरिटी दे देता हूँ। डब्ल्यू डब्ल्यू के इंटरनली प्लान्स में गोल्डबर्ग डेफिनेटली हैं और फ्यूचर में गोल्डबर्ग के साथ डब्ल्यू डब्ल्यू स्टोरी लाइन में कुछ ना कुछ प्लान्स तो हैं। ये बात क्लियर हो चुकी है, रसल वोट्स ने इस बात को बोला है। तो अब आप बता सकते हो वैसे कौन सी जगह सही लग रही है। सऊदी के शो में तो डेफिनेटली गोल्डबर्ग का आना है, और बाकी अगर रेसलमेनिया के लिए भी प्लान हो रहे हैं तो फिर भाई फिर तो नेक्स्ट लेवल की चीज़ें हो सकती हैं, जो कि अगेन इंटरनेट के फैंस को पिस ऑफ करेंगे। सब कुछ इंटरनेट के फैंस के अराउंड क्यों चल रहा है कि उनको हर चीज़ से प्रॉब्लम हो जाती है। मुझे किसी चीज़ से प्रॉब्लम है नहीं, आपको मुझे पता है इस वीडियो से कोई प्रॉब्लम हुई नहीं होगी। तो इस वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो भाई ऐसे कॉन्टेंट के लिए जो कि मैं डेली लेके आता रहता हूँ। और तब तक लेते रहो जिंदगी के मजे।